Hello guys, welcome back to the another video. तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं टायर के कुछ डिटेलिंग वर्ड के ऊपर। जैसे कि पीछे मेंशन किया हुआ रहता है एम आर एफ का टायर है, रेडियल है, सबको पता है, लेकिन इसके ऊपर जो डिटेल लिखी हुई रहती है कि वन फोर्टी बाई सेवेंटी ये होता क्या है, आर सत्रह क्या होता है, कुछ वर्डिंग अल्फ़ाबेट और कुछ नंबर आगे लिखे रहते हैं। तो इनका टोटल का मीन क्या होता है एक एक चीज़ में, इस ये जो लाइन जो रहती है और एक, एक एरो बना हुआ रहता है टायर के ऊपर, उसका मतलब होता क्या है एक्चुअल में, इसका डेली लाइफ में इसको कैसे समझा जा सकता है। तो अपन सबसे पहले बात करते हैं इसकी जो वन फोर्टी बाई सेवेंटी के ऊपर। तो वन फोर्टी बाई सेवेंटी क्या चीज़ें सब बोलते हैं कि ये टायर है वन फोर्टी बाई सेवेंटी, सत्रह इंच का टायर है बोलते हैं, लेकिन इसका मतलब क्या होता है, वन फोर्टी क्या है और सेवेंटी क्या है, क्या चीज़ है ये, तो इसको हम समझते हैं और इस चीज़ के बारे में अपन जानेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं वन फोर्टी को लेके। तो यहाँ पर वन फोर्टी को अपन समझते हैं। देखिए वन फोर्टी क्या होता है, वन फोर्टी बाई सेवेंटी लिखा रहता है, तो वन फोर्टी बाई सेवेंटी मतलब एक पार्ट है पूरा, एक ही चीज़ है। तो वन फोर्टी क्या रहती है, इसकी विथ जो रहती है टायर की, जो कि ज़मीन पे चलते हुए चलता रहता है, टर्निंग के लिए काम आता है। तो ये विथ जो रहता है ना, यहाँ से यहाँ तक, जो कि मैं उंगली से दिखा रहा हूँ, थोड़ा बहुत समझ में आ जाएगा वो। और अगली बात करते हैं सेवेंटी की। अब सेवेंटी क्या रहता है, एक्चुअली विथ जो है ना एम एम में है, वन फोर्टी बाई एम एम, और सेवेंटी जो रहता है ये भी वन फोर्टी का एम एम में ही रहता है, लेकिन ये वन फोर्टी का फिफ्टी परसेंट या से फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास रहता है। तो जो विथ जो रहती है ना, उसी से ही सेवेंटी जो रहती है इसकी हाइट रहती है ऊपर वाली। तो ये जो आप उंगली से मैं देख रहा हूँ, पकड़ रहा हूँ, ये जो हाइट है ये सेवेंटी एम एम, तो ये लगभग वन फोर्टी के हाफ के आसपास होती है। जिसके बाद अपन बात करते हैं अगली आर सत्रह के बारे में। अब आर सत्रह क्या हो जाता है, आर सत्रह, आर का मतलब तो सबको पता होता है कि रेडियल होता है, आर का मतलब तो सबको पता है कि रेडियल है, लेकिन सत्रह क्या हो जाता है, सत्रह इंच रहता है। उसको कैसे नापा जाता है, उसको इस यहाँ से लगाकर ऐसा कैसा जस्ट नीचे यहाँ तक इसको समझ सकते हो, और यहाँ से लगाकर यहाँ तक, मतलब जो रिम जो रहती है ना, रिम एक तरीके से सत्रह इंच की आई हुई है इसके ऊपर। तो ये टायर ऊपर जो लगा हुआ है सत्रह इंच का है। जिसके बाद छाछठ और एम सी और एच लिखा हुआ है। तो एम सी का मतलब होता है ये जो टायर है मोटरसाइकिल के लिए, एम सी का मतलब होता है मोटरसाइकिल, ठीक है, तो एम मोटरसाइकिल। और छाछठ का मतलब होता है ये एक लोड इंडेक्स है, कोडिंग में लिखा हुआ है, साइड में फोटो देख सकते हैं आप, छाछठ में कितना लोड होता है, ये गाड़ी कितना वेट उठा पाती है, साइड में फोटो देख सकते हैं तीन सौ के जी के आसपास है। और एच का मतलब हो जाता है मैक्सिमम स्पीड कितनी हो जाएगी, तो एच एक सिंबल है जिससे आप सामने देख पा रहे हो स्पीड लिखी हुई है दो सौ दस, तो ये एक इसकी स्पीड का सिंबल है। और बाद में जो एरो दिख रहा है, ये एरो वो होता है जैसे अपन कभी टायर चेंज करवाते हैं गाड़ी में, तो ये जो एरो जो राउंड रहता है ना घूमने का, जैसे मान लो कभी टायर उल्टा लगा दिया तो ये राउंड ग्रिप नहीं बनाता, इसके कारण ये एरो रहता है जिससे पता चलता है कि टायर किस तरफ से लगाना है, सही पोजीशन इससे पता चल जाती है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।